Hello guys, good morning. Blog की शुरुआत करिए मॉर्निंग से और मैं यहाँ पे खाना बना रही हूँ। मैंने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में ऑयल ऐड किया, ऑयल अच्छे से गर्म कर लेना है और जीरा ऐड कर देना है, कटा हुआ ऑनियन और एक ग्रीन चिल्ली साथ में ऐड कर देना है। अच्छे से पका लेना। बाय the way मैं यहाँ पे बना रही हूँ पनीर भुर्जी और ऑनियन अच्छे से पक चुका है। टमाटो बड़े साइज का मैंने कट करके रखा था, वो इसमें ऐड कर देना है और रेगुलर मसाले इसमें ऐड करना है। हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, स्वाद के अनुसार सॉल्ट। अच्छे से इसको पका लेना है। और मेरे पास ये पनीर था, मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और कुछ टाइम के लिए मिक्स कर लेना है, खुला ही मतलब पका लेना है। और इसमें ढेर सारा हरा धनिया ऐड कर देना। पनीर भुर्जी बन करके रेडी हो गई है। मिनटों में ये बन जाती है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आप चाहे तो इसे पराठे, चपाती, राइस किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। तो ये तो हो गया मेरा पनीर भुर्जी जो आज मैंने सुबह बनाया था। और जैसे जैसे शाम तक होगा सब मैं आपके साथ शेयर करूंगी। I hope आपको पसंद आएगा। बच्चों का आज था लास्ट डे स्कूल का, वो स्कूल गए थे। मैं उनको स्कूल छोड़ के आते समय मार्केट गई थी और एक दो सब्जियां लेके आई हूँ। और बाहर बहुत ज़्यादा धूप हो रहा है, गर्म हो रहा है, तो मैंने फटाफट से सब्जियां रखा है। और मैं यहाँ पे अपने लिए एक गिलास टैंक बना रही हूँ। इतना तेज़ धूप है ना, वैसे भी बच्चों का टाइमिंग आफ्टर में है, आफ्टर में बच्चे स्कूल जाते हैं, इसलिए लाने ले जाने में मेरी तो हालत ही ख़राब हो जाती है। बहुत गर्मी हो रहा है। मैं पहले टैंक पी लूँगी और फिर मैं फटाफट से अपने काम में लग जाऊँगी। जितना भी मैं सब्जियाँ लाई हूँ मैं इनको अच्छे से वॉश करके रख दूँगी, क्योंकि गंदा सब्जी रहता है, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मेरा सबसे पहला काम यही रहता है, मैं इनको अच्छे से वॉश करके रख दूँ। और टमाटर आज मुझे बहुत ही अच्छे मिल गए थे। मैं एक दो ही सब्जी लाई हूँ, ज़्यादा नहीं लाई हूँ, क्योंकि फिर मतलब मार्केट हम लोग जाते ही रहते हैं, पास में ही मार्केट है, इसलिए ताज़ा ताज़ा सब्जियाँ लेके आते हैं। मतलब दो दिन मेरा ये चल जाएगा, मैं इस तरीके से लेके आई हूँ। ज़्यादा स्टोर करने से कोई मतलब नहीं है, वैसे भी गर्मी है तो ख़राब हो जाता है गर्मी में। और मैंने बाद में एक और बहुत ही अच्छा रेसिपी बनाया था शाम को, मैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। एक्चुअली आज क्या हुआ था, ढेर सारा मेरा चपाती बच गया था और चपाती नहीं तो मेरा ऐसे ही मन करता है खाने का, नहीं फिर बच्चे भी अच्छे से नहीं खा पाते हैं। और आज मैंने चपाती सैंडविच बनाया, आप उसे सैंडविच बोल सकते हो, चपाती पॉकेट बोल सकते हो, और हेल्दी के साथ साथ बहुत ही स्वादिष्ट बनाए। इस वीडियो में मैं रेसिपी शेयर करूंगी, ज़रूर से आपको पसंद आने वाला है, ज़रूर से पूरा वीडियो देखिएगा। देखिए सारा सब्जी मैंने वॉश करके रख दिया है, हरा हरा ताज़ा सब्जी था ये।
और अभी मुझे बनाना रहेगा तो फटाफट से यहाँ से लेके कट कर लूँगी। हाँ, ये हरा धनिया मैं लेके आई थी, मैंने वॉश नहीं किया है और मैं इसको अच्छे से साफ़ करके ऐसे ही रख दूँगी। हरा धनिया वॉश करने से ख़राब हो जाता है, मैं उसको ऐसे ही फ्रिज में स्टोर कर देती हूँ, एक हफ्ते तक मेरा आराम से चल जाता है। फिर से ये है शाम का टाइम, बच्चे मैं स्कूल से लेके आ गई थी, बच्चे बाहर टीवी देख रहे हैं और मैं यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ, उनके लिए कुछ नाश्ता बना रही हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया चपाती का। और बच्चों का आज से छुट्टी हो गया, बच्चे घर पे ही रहने वाले हैं और बहुत मस्ती करने वाले हैं। मैंने यहाँ पे एक कैप्सिकम लिया जिसको मैं फ़ाइन कट कर लूँगी। आप चाहो तो इसमें और सारी वेजीज ऐड कर सकते हो, मैं सिर्फ यही करूँगी जो भी आपको यहाँ बास्केट में दिख रहा है रखा हुआ है। ऑनियन है, टमाटो है, बड़े वाला ग्रीन चिल्ली है, कुकुम्बर है, बस मैं इन सब को ही ऐड करूँगी। आप चाहो तो इसमें कॉर्न भी ऐड कर सकते हो, बीट फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हो, उससे काफ़ी अच्छा ही बन के रेडी होता है। देखिए मैंने सारा फाइन चॉप कर लिया है और अभी क्या करना है, इनको एक बड़े से बाउल में मिक्स कर लेना है। ये रेसिपी बहुत ही ईजी है, बहुत ही स्वादिष्ट है, स्वादिष्ट के साथ साथ बहुत ही हेल्दी है। सारा वेजिस को मैंने एक साथ मिक्स कर लिया और अभी इसमें हमें डालने हैं कुछ मसाले। मैंने कुटा हुआ काली मिर्च ऐड किया है, स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है, थोड़ा सा रेड चिल्ली पाउडर मैं इसमें मेयोने ऐड कर दूंगी और टमाटो केचप भी इसमें ऐड कर लेना है। ये सब बच्चों को काफ़ी पसंद आता है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और आप इस तरीके से इसका सैंडविच भी बना सकते हो, सैंडविच भी काफ़ी स्वादिष्ट बन के रेडी होता है इस तरीके से। और देखिए मैं आपको ये बता रही थी ना, मेरा कितना सारा चपाती बच गया है। एक्चुअली मैंने आज खाया ही नहीं था बिल्कुल भी, सिर्फ एक चपाती मैंने खाया था। और अभी ये चपाती ले लेना है सारा। और मैंने हरा चटनी बना के रखा, देखिए मैं आपको वो दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट अच्छा अच्छा ये चपाती है। मैंने हरा चटनी बना के रखा धनिया मिर्ची का, और थोड़ा मैंने इसमें दही ऐड किया। दही से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है और कलर भी अच्छा बना रहता है। एक चपाती लेना, ढेर सारा ये चटनी उस पर लगा देना है और जो हमने ये वेजीज को मिक्स किया था उस पर ढेर सारा चपाती पे रख देना है। एक हिस्से में ऐसे रख देना है और बस इजीली इसको फोल्ड कर देना है और तवे पे बटर में इनको सेक लेना है। मैं इसी तरीके से पहले सारी चपाती बना करके रेड कर लूँगी सारा पॉकेट। और बिलीव मी ये बहुत ही स्वादिष्ट बना था, मेरे बच्चों मिनटों में चट कर गए थे, वरना मैं उनको दूँ ऐसे चपाती खाने के लिए दूसरे टाइम, मतलब सुबह का बना शाम को बिल्कुल भी नहीं खाना पसंद करते और मुझे खुद को भी बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, कभी कभार चल जाता है। और देखिए मैंने इस तरीके से बनाया था।
आप बची हुई रोटियों का इस तरीके से यूज कर सकते हो। बहुत ही अच्छा आइडिया और बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने चार पॉकेट यहाँ पे बना के रेडी कर लिया। अब चलते हैं गैस की तरफ। एक पैन ले लीजिए, पैन नहीं है तो तवे के ऊपर भी आप इन्हें बना सकते हो। मैंने बटर लिया, आप चाहो तो घी, ऑयल किसी में भी इनको बना सकते हो। बटर ले लिया, दोनों तरफ से अलट पलट के इनको सेक लेना है और इनको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है चपाती को, और ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए और गर्मा गर्म खाइएगा, बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। और इसके साथ एक कप चाय ज़रूर बनाइएगा, चाय के साथ तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप चाहो तो गर्मा गर्म चपाती बना के तभी भी आप ये पॉकेट बना सकते हो, सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हो। बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा बनता है। लुक एट this, यहाँ पे चपाती बन करके रेडी हो गया है और मैं इसी तरीके से सारा पॉकेट यहाँ पे बना करके रेडी कर लूँगी। अच्छे से सेक लेना है, दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। लुक एट this, मिनटों में बन के रेडी हो जाता है। मैंने और ढेर सारा बटर ऐड किया है और मैं यहाँ पे सारा सेक करके रेडी कर लूँगी। और देखिए सारा मैंने गोल्डन ब्राउन कर लिया है गरम गरम। और अभी मैं इसको कट करूँगी, बच्चों को सर्व करूँगी। दोनों बच्चे स्कूल से आए थे, थोड़े टाइम के लिए जाते हैं तो मैं इनको लंच नहीं देती हूँ। दोनों भाइयों को भूख लग रहा था, मेरे ही पास वो खड़े हुए हैं और गर्मा गर्म खाने के लिए रेडी हैं। लुक एट this, देखिए कितना सारा मैंने इसमें वेजीज ऐड किया है, बहुत ही अच्छा अच्छे से भर करके रेडी किया है। मेयोनेज़ जो हमने इसमें ऐड किया था उससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। ये बन करके रेडी हो गया है। लुक एट this, तो ये बहुत ही इजी है, सिंपल है, आप ज़रूर से बनाइएगा।
मैंने तो यहाँ पे रोटी का पॉकेट, आप सैंडविच कहिए पॉकेट कहिए, बना के रेडी कर लिया, जो कि गर्मा गर्म है, बहुत ही स्वादिष्ट बना है। मैं जा रही हूँ बच्चों के साथ ही एंजॉय करने के लिए, खाने के लिए। आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। हेल्दी है और हेल्दी के साथ साथ बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो, तो मैं तो इसको कर रही हूँ खाना स्टार्ट, बहुत स्वादिष्ट, आप ज़रूर से बनाइएगा।
और सबका हम लोग तीनों ने खा पी लिया है। और देखिए फिर ढेर सारे बर्तन हो गए हैं। मैंने यहाँ पे मांस तो दिए थे, मैं इनको वॉश करूँगी और साथ में मैं रात के खाने के लिए यहाँ पे राइस बना रही हूँ। सब्जी ऑलरेडी बनी हुई है, मैंने आलू सोयाबीन की सब्जी बनाई है, उसके साथ राइस चल जाएंगे। वीडियो में कहीं भी कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching. फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।